पुर्व मंत्री कॉंगरेस नेता गोविन सिंग ने जोतीरादित्यसिंध्या के खिलाफ मोचा खोल दिया है सिंग ने कहा अब समय आ गया है उप्चुनाव में लोकतंत्र के साथ सौधा और गधारी करने वाले सिंध्या परिवार के मुख्या को सबब सिखाया जाए पुर्व मंत्री एवम कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता और विधाया गोविन सिंग ने जोते रदित्य सिंधिया और उनके परिवार पर हमला बोला और कहा कि 1857 में यदि इस परिवार ने विरांगना लक्ष्मी बाई और अमर शहिद अमर चन बांठिया का साध्या होता तो द देश कभी का आजाद हो गया होता लेकिन सिंधिया राज परिवार ने देश के पहले स्वतंत्रता संग्राम में अंग्रेजों का साध्या लेकिन अब समय आ चुका है कि उप्चुनाव में लोक्तंत्र के साथ सौदा और गद्दारी करने वाले इस परिवार के मुखिया को सबक सिखाया जाए और कॉंग्रेज को उप्चुनाव में सभी सुल्हा सीटों पर विजय मिरे और अंग्रेज जोनों मिला के सफांसी पर लटकाए था वही स्थान है आज उनको हम सब लोग हमारे साथ ही कांग्रेज के वाई उनको नमन करने आए उनके सदान जली देने आए और ऐसे बात दो जन्न अमर्चंद बाटिया उनके परवार को मैं आज भी उनका स्वागत कर जो यहां उपस्ते थे और उनका अपरणदर करता हूं गवालियर की जनता इस महान करतिकारी की आद में जिस घंदान नहीं से घदारी करके हमारी जनता की खौन नेता को फंसी लगवाई हमारे लोगों के साथ घदारी करके सैक्णों, किरानतकारी जो आजादी के लाइए भागी थे भागी दार थे महारा ही रचिमी जाई के साथ धोका किया अन्य था हमारा देश 1870 में 90 साल पहले सुतंत्र हो जाता है उसका एक मात रखर कोई दोसी है तो वो है इस गवालियर का रियासत का ततकालीन महरा जा और यहां के जो जाके अंग्रेज जो थे उसमें ब्रिटिस का जो यहां का बाइस राय था उसने भी लिखा हुआ है लिखके भेजाता कि अकर आज सिंदिया हमारे साथ नहीं देता तो हमें बोरिया बिस्तर बांद कर बढ़ेन बापिस आना था पड़ता है यह पूरा लेक जालों जुले के गजेटियर में जो सास की गजेटियर उसमें पन्नों पेज नमबर 37 पर दर्ज है यह त्यास बताता है इसलिए आज हमारे सब जनता से अपील है कि जिसने जो कांग्रेस पार्टी के कारकरता हुआ कि खून के साथ मेहनत के साथ पसीने के सा सुधा किया है आगामी चुला में इस खांदान को ख़देड कर इस संभाग को और पूरे कांग्रेस को मुक्ति द्लाएं संगीत 300 लहरियों से सांस्क्रित एक ताने बाने तक चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ तक जोपड़ी से महलों तक थेलों से मेलों तक पकडंडियों से सडकों तक गाउं से शेहरों तक व्यापार से उद्योगों तक राज़्टीती से उटनीती तक दखन आप क्या था?